स्वागते दोस्तों आप सुभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI Max 2 या फिर किसी भी शाओं में मुबाइल में यदि आपका होट स्पोट और वाइफाई काम नहीं कर रहा है और इसमें connect कर निकले आपको problem आ रहा है तो किसे कैसे आप इसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाईए और इस वीडियो को एक like अभी के अभी कर देजेगा तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यदि हम बात करें तो Xiaomi मुबाइल में हमारे किसी भी मॉडल के Xiaomi मुबाइल में हमें बहुत सारे वाइफाई और होट्सपोट के regarding हमें problem आता है यहां फिर के लिए होट्सपोट हम जब ओन करते यहां पे दूसरे device में connected नहीं हो पाता है ठीक है और यहां पी और भी बहुत सारे जो हमें problem शो होता है तो इसे हम कैसे fix कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा step by step बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ दोस्तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजएगा ठीक है यहां पी में दोस्तो कम से कम आपको एक दो तीन चार पांच solution बताऊंगा पांच solution बताऊंगा जिसके मतल से आपका problem definitely solve होगा सबसे पहला solution है दोस्तो आप अपना mobile को एक बार restart कर लिजएगा switch off करके switch on कर लिजएगा और उसके बाद में दोस्तो आपको wifi और hotspot को एक बार connect करके देखिएगा काम करता है कि निए ठीक है कभी-कभी mobile restart करने पर बहुत सारे problem solve हो जाता है problem solve हो जाता है तो सही बात है नहीं होता है कोई दिकत नहीं है उसके बाद second step आपको अपना mobile का settings पर जाना है और यहां पर दोस्तों आपको ढूबाइल में more पे चले जाएगा more पे चले जाने के बाद में आपको airplane mode को एक बार on कर देना है अभी airplane mode को on करने के बाद में आपका जो है network completely गायब हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर network जो है दुबारा आपको airplane mode को off कर देना है अभी off करने के बाद में दुबारा आपका network completely आजाएगा ठीक है उसके बाद में दोस्तों एक बाद hotspot और wifi को connect करके देखें काम करता है की नहीं काम कर जाता है सही बाते काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं third step में आपको बताऊंगा और यह third step जो है दोस्तों third step के जरिये से आपका problem definitely solve होना चाहिए 100% यहां पर आपको third problem क्या है third solution आपको settings पर जाना है more पर चले जाए more settings पर network setting reset पर चले जाएए अभी यहां पर आप देख सकते है wifi आपका wifi जो के hotspot भी wifi के अंदर में ही आता है ठीक है और आपका mobile data और bluetooth का आपका option दिया गया आपको एकदम नीचे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा reset settings तो इसके उपर आपको click करना है और आपका यहां पर जो भी आपका password है वह आपको screen पर भर देना है तो यहां पर ok button पर click कर देना है तो आपका network settings has been reset तो आपका यहां पर wifi और hotspot का settings जो है वह reset हो चुका है अभी तोस्तों जाके आप अपना wifi को on कीजिए hotspot को on करके आप connect करने का try कीजिए आपका problem definitely solve हो जाना चाहिए ठीक है यह 3 करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए by any chance सीदिया आपका problem फिर भी fix नहीं हो पा रहा है तब आप जो है settings पे चले जाए और एकदम नीचे चले आईए installed application पे चले जाए installed apps पर और यहां पर आपको search करना है system launcher ठीक है तो चलिए यहां पर हम डून लेते है system launcher SYSTM system launcher इसके ओपर क्लिक करके storage में चले जाए और clear data में क्लिक करके clear all data पे click करके ok करतीजिए यह करने के बाद में दोस्तों आपको वापस जाना है वापस सली जाए और mobile को एक बार restart कर लिजेगा और चेक कीजिए आपका wifi और hotspot काम करता है कि ने काम आपका definitely कर जाना चाहिए बाई एनी चांस फिर भी आपका problem आ रहा है network और hotspot पे आपका bluetooth नहीं आपका hotspot और wifi पे तब आपको क्या करना है last option एक है दोस्तों आपको एक बार अपना mobile जो है about phone पे चले जाएए और system update एक बार चेक कीजिए कभी कभी क्या आता है कि दोस्तों हम अपना mobile में system update आया हुआ रहता है आप देख सकते हैं यहाँ पर system के अंदर और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं phone app log और lock screen status bar काफ transport में problem बहुत आता है तो यह update करने के बाद में दोस्तों आपका definitely problem जो है solve हो जाएगा तो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for watching